The 21 success secrets of self made millionaires वित्तीय स्वतंत्रता कैसे जल्दी व आसानी से पाए। ऑथर Brian Tracy, अनुवाद सुष्मिता राय। भूमिका। ये किताब पंद्रह सालों के रिसर्च का नतीजा है, जिसका विषय है स्वनिर्मित करोड़पति बनने के लिए शिक्षण और व्यक्तिगत अनुभव। इन पन्नों में पैसे जमा करने की कुछ महत्वपूर्ण सुझाव और योजनाएँ हैं, जो मैंने सौ किताबें और एक हज़ार लेख पढ़ने के बाद खोजा है। ये सुझाव काफ़ी सरल और प्रमाणित है और इसे काफ़ी आसान तरीके से बताया गया है ताकि आप इसे पढ़कर, सीखकर तुरंत लागू कर सके। मेरी किशोरावस्था पोमोना, कैलिफ़ोर्निया में एक ऐसे घर में बीती जहाँ कभी बहुत पैसे नहीं हुआ करते थे। एक करोड़पति बनने का सपना मेरा तब से है जब से मैं तीस साल का था। मुझे विश्वास है कि बहुतों का यह सपना है। जब मैं तीस साल का हुआ, उस समय भी मैं इतना ही टूटा हुआ था जितना बीस की उम्र में था। लेकिन तब मैंने कुछ ऐसा किया जिससे मेरा जीवन बदल गया। मैंने ये सवाल करना शुरू किया कि कुछ लोग ज़्यादा सफल क्यों होते हैं। मुझे ये जानने की उत्सुकता थी कि कुछ नहीं से शुरू करके लोग करोड़पति कैसे बन जाते हैं। इन सवालों के जवाब पर मैंने अन्वेषण करना शुरू किया और ये किताब उसका परिणाम है। मैंने स्वनिर्मित करोड़पतियों के अध्ययन को प्रमुख लक्ष्य बनाया क्योंकि इन लोगों ने कुछ खास गुण और स्वभाव को परिभाषित किया है जो मापनीय और विचार योग्य है। इन लोगों ने कुछ नहीं से शुरुआत करके करोड़ों रुपए बनाए, कुछ खास चीज़ों को खास तरीकों से किया। जो मैंने सीखा वो था, जीवन में महान सफलता के लिए आपको एक खास तरह का इंसान बनना होगा। भीड़ से हटने के लिए आपको अपने अंदर गुण और अनुशासन लाना होगा जो आम इंसान नहीं कर पाते। जीवन में आर्थिक सफलता का सबसे महत्वपूर्ण तत्व पैसा नहीं है। आपको इन पैसों को कमाने के लिए किस तरह का इंसान बनना है और फिर इसे संभालने के लिए क्या करना है, वह तत्व बहुत ही महत्वपूर्ण है। जीवन के हर क्षेत्र में सफलता के लिए ये 21 रहस्यमयी सूत्र है। अच्छी खबर यह है कि ये सिद्धांत इतने बलशाली है कि आप कुछ भी पाने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इनमें से बहुत सी टेक्निक और तरीके आपको जाने पहचाने लगेंगे। ये इसलिए क्योंकि इसकी खोज सौ सालों से ही हो रही है। मैं खुद को सफलता का विद्यार्थी मानता हूँ, एक पाठक, एक अन्वेषक, एक अध्यापक समझता हूँ। जैसा कि एक्लेसियास्टीज़ में कहा गया, सूरज के नीचे कुछ नया नहीं है, मैं इसे मानता हूँ। चूँकि आप ये किताब पढ़ रहे हैं, मैं जानता हूँ कि आप जीवन में कुछ असाधारण चाहते हैं। आप अपनी क्षमता को जानिए। इसमें से हर रहस्य आपको एक बहुत अच्छे जीवन की ओर बढ़ने में मदद करेगा। आप वो सब कुछ पाएँगे जो आप चाहते हैं। इस सफर का आनंद ले। परिचय। Law of cause and effect.
जो आप सीखने वाले हैं, उससे आपका जीवन बदल सकता है। ये सुझाव, निरीक्षण और कार्यनीति लाखों महिलाओं और पुरुषों के लिए आर्थिक सफलता में आगे बढ़ने की प्रेरणा रही है। ये सिद्धांत काफी सरल और लागू करने में आसान है। इन्हें बार बार प्रमाणित किया जा चुका है। अगर आप इसे खुद के जीवन में इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके लिए भी काम करेंगे। हम लोग मानव इतिहास के सबसे अच्छे समय में जी रहे हैं। अपनी कल्पना से भी परे आज बहुत से लोग शून्य से शुरू करके धनी हो गए हैं। अमेरिका में सात मिलियन करोड़पति है और उनमें से ज्यादातर स्वनिर्मित करोड़पति है। पुस्तक लिखी गई थी तब ये अमेरिका में सात मिलियन करोड़पति थे। 2024 में दो बिलियन से भी ज्यादा करोड़पति है और ये आंकड़ा 15 से 20 प्रतिशत की दर से हर साल बढ़ रहा है। इतिहास में हमने कभी इतनी संपत्ति एक साथ नहीं देखी। यहाँ एक अच्छी खबर है, वास्तव में सभी शून्य से शुरुआत करते हैं। आज के 90 प्रतिशत से ज्यादा आर्थिक रूप के सफल लोगों ने बहुत कम से शुरुआत की। औसतन स्वनिर्मित करोड़पति 3.2 बार दिवालिया हो चुके हैं। ज्यादातर धनी लोग सही मौका पाने और करोड़पति बनने से पहले बहुत बार असफल होते हैं। जो हजारों लाखों लोगों ने किया, आप भी कर सकते हैं। इंसानी किस्मत का सबसे मजबूत कानून है law of cause and effect. ये बिल्कुल सहज है, किंतु शक्तिशाली है। ये कहता है कि हर वजह का एक खास परिणाम होता है, हर एक्शन का रिएक्शन होता है। ये लोग कहता है सफलता कोई घटना नहीं है। आर्थिक सफलता उन कोशिशों का नतीजा होती है जो आप बार-बार लक्ष्य हासिल होने तक करते रहते हैं। प्रकृति सबके लिए निष्पक्ष है। बाजार या समाज को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन है, क्या है। Law of cause and effect कहता है अगर आप वो करते हैं जो अन्य सफल लोगों ने किया है तो नतीजा आपको भी वही मिलेगा जो अन्य सफल लोगों को मिला है। ये कानून कहता है जब आप स्वनिर्मित करोड़पति बनने के रहस्य सीखते हैं और इसे अपने जीवन में लागू करते हैं तो आपको उससे कहीं ज्यादा परिणाम और इनाम मिलेगा जितना आपने सोचा है। यहाँ आपके याद रखने योग्य एक और बात है, आपसे स्मार्ट और आपसे बेहतर कोई नहीं है। मुझे एक बार फिर दोहराने दीजिए, आपसे स्मार्ट और आपसे बेहतर कोई नहीं है। आर्थिक असफलता और लक्ष्य न पाने का एक प्रमुख कारण है अपने अंदर आत्मविश्वास की कमी। आपको लगता है कि जो आपसे बेहतर कर रहे हैं वो आपसे बेहतर है, जबकि ऐसा नहीं है। सच्चाई यह है कि अधिकतर स्वनिर्मित करोड़पति आम इंसान है। उनकी शिक्षा आम है, वो आम काम कर रहे हैं, आम गाड़ी चलाते हैं, आम जगह रहते हैं, लेकिन वे ऐसे काम करते हैं जो अन्य सफल लोग करते हैं, बार-बार करते हैं जब तक कि वे उन्हें नतीजे न मिल जाए। ये कोई चमत्कारिक घटना नहीं है। जब आप वैसा सोचेंगे, वैसा करेंगे जो सफल लोगों ने किया है, तो आपको भी वही नतीजा मिलेगा जो सफल लोगों को मिलता है। ये महज law of cause and effect है।
स्वनिर्मित करोड़पति बनने के इक्कीस रहस्यों में हर बिंदु आपकी आर्थिक सफलता के लिए अति आवश्यक है। अच्छी खबर यह है कि बार बार अभ्यास करके आप ये सीख सकते हैं। जब तक कि ये इतना स्वतः न हो जाए जितना कि सांस लेना और छोड़ना, जैसे आपने साइकिल चलाना और गाड़ी ड्राइव करना सीखा, आप स्वनिर्मित करोड़पति बनने के तरीके भी सीख सकते हो। इसकी कोई सीमा नहीं, सिवाय उस सीमा के जो आप खुद बनाते हैं खुद की सोच के लिए। अब शुरू करते हैं। सफलता का पहला रहस्य, बड़े सपने देखे। बड़े सपने देखे, केवल बड़े सपनों में ही वो शक्ति है जो इंसान के को आगे बढ़ाता है। मार्कस ऑरेलियस। स्वनिर्मित करोड़पतियों का पहला रहस्य बिल्कुल सहज है, बड़े सपने देखे। स्वयं को सपने देखने की अनुमति दे। आप जैसा जीवन व्यतीत करना चाहते हैं उसकी कल्पना करने और सपने देखने की खुद को अनुमति दे। आप कितना पैसा कमाना चाहते हैं, कितना बैंक बैलेंस चाहते हैं, उसके बारे में सोचें। सभी सर्वोत्कृष्ट महिला और पुरुष शुरुआत के कुछ अच्छे सपने से करते हैं, ऐसे सपने जो उससे अलग है जो आज उनके पास है। आपने वो गाना सुना होगा, सपने बन जाए अपने। ये आपके और सबके लिए सत्य है। कल्पना करें कि आप जीवन में क्या कर सकते हैं, क्या बन सकते हैं, इस पर कोई पाबंदी नहीं है। कुछ समय के लिए कल्पना करें कि आपके पास पूरा समय है, काफी पैसे है, काफी शिक्षा है, सभी दोस्त है, सभी पहुंच है, सभी साधन है और वो सब है जो आप जीवन में हासिल करना चाहते हैं। अगर आपका सामर्थ्य पूरी तरह से असीमित है तो आप अपने और अपने परिवार के लिए कैसा जीवन चाहेंगे? भविष्य से शुरू करके पीछे देखने का अभ्यास करें। ये एक शक्तिशाली तकनीक है जो हमेशा बहुत अच्छा काम करने वाले महिला और पुरुष द्वारा व्यवहार में लाई जाती है। इस तरह सोचने का आपके दिमाग और व्यवहार पर अद्भुत असर होगा। ये इस तरह काम करता है। खुद को पांच साल आगे रखें। कल्पना करें कि पांच साल बीत गए और आपका जीवन हर तरह से परफेक्ट है। ये कैसा दिख रहा है? आप क्या कर रहे हैं? आप कहाँ काम करते हैं? आप कितने पैसे कमा रहे हैं? आपके बैंक में कितने पैसे हैं? आपकी जीवन शैली कैसी है? खुद के दीर्घकालीन भविष्य का ख्याल करें। आपके स्वास्थ्य, खुशी और समृद्धता का ख्याल जितना साफ होगा, आप उसकी तरफ और वो आपकी तरफ उतनी तेजी से बढ़ेंगे। आप जीवन में कहाँ जा रहे हैं, अगर उसकी तस्वीर आपके दिमाग में साफ होगी तो आप अपने सपने को साकार करने में ज्यादा सकारात्मक, उत्साहित और दृढ़ होंगे। आप अपने स्वाभाविक संरचनात्मकता को सक्रिय करेंगे और आपको सपने को यथार्थ में बदलने का एक के बाद एक सुझाव मिलेगा। आपकी प्रवृत्ति हमेशा अपने प्रमुख सपने और ख्याल की दिशा में बढ़ने की होती है। खुद को बड़े सपने देखने की अनुमति देना वास्तव में आपके खुद के सम्मान को बढ़ाता है और इससे आप खुद को ज्यादा पसंद करते हैं, ज्यादा आदर देते हैं। यह आपकी सोच और आपके आत्मविश्वास का स्तर बढ़ाता है।
ये व्यक्तिगत स्तर पर आपके खुद के लिए सम्मान और खुशी बढ़ाता है। अगर आप सपना देखते हैं तो एक चीज बहुत दिलचस्प है इसके बारे में कि ये आपको पहले से बेहतर काम करने के लिए उकसाता है, ऐसा काम जो आपने पहले कभी नहीं किया। यहाँ एक प्रमुख सवाल है आपके लिए। खुद से बार बार पूछे और जवाब मांगे। अगर मुझे पता है कि मैं असफल नहीं होऊँगा तो वो कौन सा सपना है जिसे देखने की हिम्मत मैं करूँगा? अगर आप किसी लक्ष्य की सफलता के लिए पूरी तरह से निश्चिंत हैं, छोटा या बड़ा, दीर्घकालीन या लघुकालीन, तो वो क्या होगा? वो कौन सा लक्ष्य है जो आप हासिल करने के सपने देखेंगे? अगर आप जानते हैं कि आप असफल नहीं होंगे, ये जो भी हो उसे लिखें और कल्पना करना शुरू करें कि आप उसे पहले से ही हासिल कर चुके हैं। तब पीछे देखें कि आप आज कहाँ हैं, जहाँ आप पहुँचना चाहते थे उसके लिए आपने क्या किया होगा, आपने उसके लिए क्या कदम उठाए होंगे, अपने जीवन में क्या बदलाव लाए होंगे, किस चीज की शुरुआत की होगी और किस चीज का अंत, आप किसके साथ होंगे। अगर आपका जीवन हर तरह से पूर्ण होता तो कैसा होता? इनके जवाब जो भी हो, पहला कदम आज बढ़ाए। बड़े सपने देखना आपकी आर्थिक स्वतंत्रता के लक्ष्य को हासिल करने का पहला कदम है। लोग ये नहीं कर पाते। इसका पहला कारण ये है कि वो सोच ही नहीं पाते कि वो कर सकते हैं। परिणाम स्वरूप वो कभी कोशिश ही नहीं करते, वो कभी शुरुआत ही नहीं करते। जो कमाते हैं वो सारा खर्च कर देते हैं, केवल कुछ बचाकर। लेकिन जब आप आर्थिक स्वतंत्रता के लिए बड़े सपने देखना शुरू करेंगे तो आप खुद को और अपने जीवन को देखने का नजरिया बदल देंगे। आप कुछ अलग काम करना शुरू करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके, धीरे धीरे, जब तक कि आपका जीवन बेहतरीन के लिए बदल न जाता। बड़े सपने देखना आर्थिक सफलता और स्वनिर्मित करोड़पति बनने का पहला कदम है। अभ्यास कार्य। अगर आपकी सफलता पूरी तरह से तय हो तो आप क्या-क्या करेंगे, उनकी एक सूची बनाएँ और तब कोई एक काम करने की सोचे और उसे तुरंत करें। सफलता का रहस्य दो, आपको किस दिशा में जाना है उसे जाने। एक इंसान एक स्पष्ट प्रयोजन के साथ उबड़-खाबड़ रास्ते में भी उन्नति कर लेगा, लेकिन अगर प्रयोजन स्पष्ट न हो तो अच्छे रास्ते पर भी उन्नति नहीं होगी। थॉमस कैराइल। अपने सपनों को हवा से बाहर निकालें, उसे स्पष्ट, खास, लिखित लक्ष्य में एक निश्चित रूप दे। शायद मानव इतिहास में सबसे महत्वपूर्ण खोज यही है कि आप ज्यादातर समय वही बनते हैं जो आप सोचते हैं। दो बातें किसी भी चीज से अधिक महत्वपूर्ण है। पहला, जीवन में आपके साथ वही होता है जो आप सोचते हैं, और दूसरा, आप उस बारे में कैसे सोचते हैं।
सफल व्यक्ति ज्यादातर समय अपने लक्ष्य के बारे में सोचते हैं। परिणाम स्वरूप वो लगातार अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते हैं और लक्ष्य उनकी ओर। आप जीवन में ज्यादातर समय जिस बारे में सोचते हैं, आपके जीवन में उसका विकास बढ़ता जाता है। अगर आप अपने लक्ष्य के बारे में सोचते हैं, बातें करते हैं, उसकी कल्पना करते हैं, तो आप उस लक्ष्य को पाने में उन साधारण इंसानों से कहीं ज्यादा नजदीक हो जाते हैं जो केवल अपनी समस्याओं और चिंता के बारे में बातें करते हैं। यहाँ सात कदम का एक फॉर्मूला है जिसका इस्तेमाल आप करोड़पति बनने में कर सकते हैं। पहला, आप अपने जीवन के हर क्षेत्र में वास्तव में क्या चाहते हैं उसे तय करें, खासकर अपने आर्थिक जीवन में। अधिकतर लोग ऐसा नहीं करते। दूसरा, अपने लक्ष्य को स्पष्ट लिखें। जब आप अपने लक्ष्य को लिखते हैं तो आपके हाथ और दिमाग के बीच कुछ अद्भुत होता है। तीसरा, हर लक्ष्य के लिए समय सीमा बनाएं। अगर लक्ष्य बड़ा है तो उसे कई भागों में बांटकर सबके लिए समय सीमा बनाए, खुद के लिए समय सीमा बनाए। चौथा, लक्ष्य तक पहुंचने में आपको जो करना होगा इस बारे में आप जितना सोच सकते हैं उन सबकी सूची बनाएं। अगर आपके दिमाग में नए सुझाव आते हैं तो उसे शामिल करते रहे जब तक कि आप लक्ष्य हासिल न कर ले। पांचवा, अपनी सूची के अनुसार कार्य करने की योजना बनाएं। निर्णय ले कि पहले आप क्या करेंगे और बाद में क्या। तय करें कि क्या ज्यादा महत्वपूर्ण है और क्या कम। छठा, अपनी योजना पर तुरंत काम करना शुरू करें। बहुत से लक्ष्य और योजना कभी-कभी केवल टाल मटोल के कारण पूरे नहीं हो पाते। सातवां और शायद सबसे महत्वपूर्ण, हर दिन कुछ न कुछ ऐसा जरूर करें जो आपको आपके लक्ष्य की ओर एक कदम आगे बढ़ाए। हर दिन ऐसा करना आपको बड़ी सफलता देगा। यहाँ सबके लिए अभ्यास है। एक कागज ले, उसके ऊपर बीच में लक्ष्य शब्द को आज की दिनांक के साथ लिखे। अब दस लक्ष्यों की एक सूची बनाएं जो आप अगले बारह महीनों में हासिल करना चाहते हैं। अपने लक्ष्य को वर्तमान काल में लिखे। हर लक्ष्य की शुरुआत आई से करें, उसे व्यक्तिगत बनाने के लिए। जब आप अगले साल के लिए दस लक्ष्य बनाएंगे तो आप खुद को समाज के तीन प्रतिशत लोगों में शामिल करेंगे। दुख की बात यह है कि सतानवे प्रतिशत लोग अपने जीवन में कभी लक्ष्य बनाते ही नहीं। दस लक्ष्य बनाने के बाद एक बार सूची को देखें और इन सवालों को खुद से पूछे। इस सूची का कौन सा लक्ष्य अगर आप हासिल कर लेते हैं तो उसका आपके जीवन पर बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ेगा। जवाब जो भी हो, उस लक्ष्य को गोल करे, उसे एक नंबर दे। भविष्य का सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य।
उस लक्ष्य के लिए समय सीमा बनाए, योजना करें, काम शुरू करें और हर दिन कुछ ऐसा करें जो आपको लक्ष्य की ओर आगे ले जाए। अब से उस लक्ष्य के बारे में हर समय सोचे और बात करें। सोचे कि वो लक्ष्य आप कैसे पा सकते हैं। उन विभिन्न कदमों के बारे में सोचे जो आप अपने लक्ष्य को यथार्थ में बदलने के लिए ले सकते हैं। ये अभ्यास आप में स्फूर्ति लाएगा, आपकी ऊर्जा और सामर्थ्य को बढ़ाएगा। अभ्यास कार्य। हमेशा लिख कर सोचे। जो लक्ष्य आप बनाते हैं उसे लिखे और उसे हासिल करने की योजना बनाए। ये अभ्यास अकेले ही आपको स्वनिर्मित करोड़पति बना सकता है। सफलता का रहस्य तीन। खुद को एक सेल्फ एम्प्लॉयड की तरह देखे। मैं अपनी आत्मा का अधिकारी हूं। मैं अपनी किस्मत का मालिक हूं। विलियम हेनले। अभी से पूरी तरह यह स्वीकार करें कि आप जो भी है, जैसे भी है और जैसे भी होंगे, उसके लिए शत प्रतिशत जिम्मेदार आप है। बहाने बनाना छोड़िए। अपनी खामियों या अपनी समस्याओं के लिए दूसरों को दोष मत दीजिए। आपके जीवन में आप जिन बातों से खुश नहीं है, उनकी शिकायत करना बंद करें। किसी भी बात के लिए अन्य लोगों की निंदा न करें। अगर आपके जीवन में कुछ ऐसा है जो आपको पसंद नहीं है, तो उसके लिए आप जिम्मेदार है। उसे बदलना आपके हाथ में है। वो शक्ति आपके पास है। अमेरिका के टॉप तीन प्रतिशत लोग खुद को सेल्फ एम्प्लॉयड की तरह देखते हैं। उनके वेतन चेक पर कौन हस्ताक्षर करता है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सबसे बड़ी गलती जो आप कर सकते हैं वो ये है कि आप ये सोचते हो कि आप खुद के लिए नहीं बल्कि किसी और के लिए काम करते हैं। आप हमेशा सेल्फ एम्प्लॉयड है। कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कहां काम करते हैं। जब आप खुद को एक सेल्फ एम्प्लॉयड की तरह देखते हैं तो आप एक एंटरप्रेन्योर मेंटेलिटी विकसित करते हैं, एक स्वतंत्र, स्वजिम्मेदार इंसान। आप इस बात का इंतजार नहीं करेंगे कि कुछ होगा, आप खुद शुरुआत करेंगे, खुद को अपने जीवन का मालिक समझेंगे। आपका स्वास्थ्य, आपका आर्थिक सुख, आपकी जीवन शैली, आपके रिश्ते, आपका घर, गाड़ी, हर कुछ आपके हाथ में होगा। स्वनिर्मित करोड़पतियों की सोच यही है। स्वजिम्मेदार लोग रिजल्ट को सोचकर काम करते हैं। वो हमेशा शुरुआत करते हैं। वो और भी जिम्मेदारी के लिए उत्सुक रहते हैं। परिणाम स्वरूप संस्था के लिए वो बहुत कीमती और आदरणीय बन जाते हैं। वो खुद को ज्यादा जिम्मेदारियों के लिए तैयार करते रहते हैं। आपको भी ऐसा ही करना चाहिए। यह आपके लिए एक सवाल है। अगर आप एक दिन के लिए अपनी कंपनी के प्रेसिडेंट बन जाए तो आप क्या बदलाव लाएंगे? जवाब जो भी हो उसे लिखे, उसकी योजना करें और तुरंत लागू करें। ये एक काम अकेले ही आपका जीवन बदल देगा। अभ्यास कार्य।
अपने आर्थिक लक्ष्य को पूरे मन से न करने का कारण चुने। क्या कोई कारण या कोई इंसान है जो आपको पीछे की ओर खींच रहा है, आगे नहीं बढ़ने दे रहा? ये जो भी है, अपने जीवन की ज़िम्मेदारी पूरी तरह से खुद ले और आज से ही काम शुरू करें। सफलता का रहस्य चार, वो काम करें जो करना आपको पसंद है। जब आप वो काम करना शुरू करेंगे जो आपको पसंद है तो फिर जीवन में आप कभी दूसरे दिन काम नहीं करेंगे। Brian Tracy. वो काम करना जिसे आप करना चाहते हो, वो आर्थिक सफलता के महान रहस्यों में से एक है। जीवन की प्राथमिक जिम्मेदारियों में एक है वो काम खोजना जिसे करने में आपको मज़ा आता है। वो क्या है जिसके लिए आपके पास स्वाभाविक टैलेंट है, उसे खोजे और फिर खुद को पूरी तरह से उसमें समर्पित कर दे। स्वनिर्मित करोड़पति वो होते हैं जो एक ऐसा कार्य क्षेत्र ढूंढते हैं जहाँ उनके स्वाभाविक गुण और योग्यता का सही सही सदुपयोग होता है और तब वो रिज़ल्ट हासिल करते हैं। अधिकतर करोड़पति कहते हैं कि उन्होंने जीवन में एक दिन भी काम नहीं किया। आपको एक ऐसा क्षेत्र ढूंढना है जहाँ आप पूरी तरह से तल्लीन हो जाए, जहाँ आपके स्वाभाविक गुण और योग्यता का पूरी तरह से सदुपयोग हो। अगर आप वो काम करते हैं जिन्हें करना आपको पसंद है तो आप लगातार अपने अंदर उत्तेजना और ऊर्जा पाएँगे। आप हर समय उसे और बेहतर बनाने के सुझाव पाएँगे। यह आपके लिए एक सवाल है। अगर आज आप एक लाख रुपए जीतते हैं तो क्या आप कल भी वही काम करेंगे जो आप आज कर रहे हैं? ये एक बहुत अच्छा सवाल है। ये एक सीधा सवाल है जो आपसे पूछता है कि अगर आपके पास पैसे और समय की कमी न हो और आपको पेशा चुनने की स्वतंत्रता हो तो आप क्या करेंगे? स्वनिर्मित करोड़पति अगर लाख रुपए जीतते हैं तो वो कल भी वही करेंगे जो वो आज कर रहे हैं। वो केवल काम का तरीका और स्तर बदलेंगे, लेकिन वो अपने काम से इतना प्यार करते हैं कि वो उसे छोड़ने का सोचेंगे भी नहीं। शायद वयस्क जीवन की सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है, जब आपके पास पेशों के बहुत सारे विकल्प हो तो अपने लिए वो चुनना जो आपको पसंद है, और तब खुद को उस क्षेत्र में समर्पित कर देना। ये काम आपके लिए कोई और नहीं कर सकता। अभ्यास कार्य, वो काम ढूंढे जिसे करने में आपको मज़ा आता है। आज तक आपकी सफलता के लिए कौन सा कार्य जिम्मेदार है? अगर आप कोई भी काम कर सकते हैं और सफल हो सकते हैं तो आप कौन सा काम चुनेंगे? इसे एक लक्ष्य की तरह बनाए, योजना करें और आज ही इस दिशा में काम करना शुरू करें। सफलता का रहस्य पांच, बहुत अच्छा करने का वचन ले। आपके जीवन की क्वालिटी इस बात पर निर्भर करती है कि आपका बहुत अच्छा करने का वचन कितना गहरा है। आपने क्या क्षेत्र चुना उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। विंस लोम्बार्डी।
आज आप जो करेंगे बहुत अच्छे से करेंगे ऐसा संकल्प ले। अपने क्षेत्र के टॉप टेन प्रतिशत में पहुँचने का लक्ष्य बनाएँ। निर्णय ले कि आप जो भी करेंगे बहुत बहुत अच्छा करेंगे। यह आपका जीवन बदल सकता है। लगभग सभी सफल व्यक्ति अपने द्वारा चुने क्षेत्र में बहुत ही योग्य होने के कारण जाने जाते हैं। याद रखें, आपसे बेहतर और आपसे स्मार्ट कोई नहीं है। वो सब जो आज टॉप टेन में शामिल है, वो अपनी शुरुआत में अंतिम दस प्रतिशत में थे। हर कोई जो आज बहुत अच्छा कर रहा है, गलतियाँ उनसे भी हुई है। जो अन्य लोगों ने किया, वो आप भी कर सकते हैं। यह सफलता का एक नियम है। आपका जीवन तभी बेहतर होगा जब आप बेहतर होंगे और आप खुद को और अपने जीवन को कितना बेहतर बना सकते हैं, उसकी कोई सीमा नहीं है। आपका यह निर्णय कि आप जो भी क्षेत्र चुनेंगे, उसमें बहुत अच्छा करेंगे। टॉप टेन प्रतिशत में पहुंचेंगे, ये सफलता का सूत्र है। ये आपके सम्मान, आपके गौरव की बुनियाद है। जब आप वास्तव में कुछ बहुत अच्छा करेंगे तो आप खुद के लिए बहुत अच्छा महसूस करेंगे। बहुत अच्छा करना आपके व्यक्तित्व को प्रभावित करेगा। सभी के साथ आपके रिश्ते को अच्छा करेगा। जब आप अपने क्षेत्र के टॉप 10 प्रतिशत में पहुँचेंगे तो आप बेहद अच्छा महसूस करेंगे। यह आपको खुद से पूछने के लिए एक महत्वपूर्ण सवाल है। वो कौन सा कौशल है जो अगर मैं अपने अंदर विकसित करता तो आज उसका मेरे जीवन पर बहुत सकारात्मक असर होता। आप हर चीज में बहुत अच्छे नहीं हो सकते। आप एक कौशल ढूंढिए जिसमें आप बहुत अच्छे हैं और खुद को समर्पित कर दीजिए। इसे एक लक्ष्य की तरह ले, योजना करें और हर दिन उसे बेहतर बनाने के लिए कदम उठाए। इससे आपके जीवन में जो बदलाव आएगा, आप दंग रह जाएँगे। यह वायदा अकेले ही आपको स्वनिर्मित करोड़पति बना सकता है। अभ्यास कार्य। अपने वर्तमान कार्य का प्रमुख परिणाम क्षेत्र चुनें। आपके क्षेत्र में वो कौन सा काम है जो आपको आपके क्षेत्र में ऊपर तक ले जाएगा? आप किन कामों में मजबूत और किन में कमजोर है? आज ही योजना बनाए कोई एक कौशल चुनने की जिसमें आप अभ्यास करके बहुत अच्छा कर सकते हैं। सफलता का रहस्य छह, देर तक और परिश्रम से काम करें। मैं जितना परिश्रम करूँगा उतना भाग्यवान बनूँगा। जेम्स थर्बर। सभी स्वनिर्मित करोड़पति बहुत ही ज्यादा मेहनत करते हैं। वो और लोगों से जल्दी शुरुआत करते हैं, ज्यादा कड़ी मेहनत करते हैं और देर तक काम करते हैं। सबसे ज्यादा मेहनत करने वालों की सूची में आने के लिए और अपने क्षेत्र में प्रतिष्ठा पाने के लिए वो कड़ी मेहनत करते हैं और ये जानकारी सबको होती है।
आइए 40 प्लस फॉर्मूला का अभ्यास करते हैं। यह फॉर्मूला कहता है कि आप हर सप्ताह 40 घंटे काम करते हैं। 40 घंटे के बाद किया गया काम सफलता के लिए होगा। अगर आप केवल 40 घंटे काम करते हैं, जहां आज औसतन प्रति सप्ताह काम 35 घंटे का हो गया है, तो वो जीने के लिए नहीं है। आप कभी आगे नहीं बढ़ेंगे। आपको बड़ी आर्थिक सफलता कभी नहीं मिलेगी। आपको अपने सहकर्मियों के द्वारा कभी भी बहुत आदर और सम्मान नहीं मिलेगा। आप औसतन 40 घंटे पर सप्ताह काम करके हमेशा मीडियोकर ही रहेंगे, लेकिन 40 घंटे के बाद का हर एक घंटा आपका भविष्य के लिए निवेश है। 40 घंटे से कितना अधिक आप काम करते हैं, उस आधार पर आप कह सकते हैं कि पांच साल बाद आप कहाँ रहेंगे। लंबे दिन और कड़ी मेहनत की जगह कोई नहीं ले सकता। अमेरिका में स्वनिर्मित करोड़पति सप्ताह में औसतन लगभग उनसाठ घंटे काम करते हैं। उनमें से कई सत्तर या अस्सी घंटे काम करते हैं, खासकर उनके जीविका की शुरुआत में। वो सप्ताह में पांच के बजाय छह दिन काम करते हैं और ज्यादा देर तक काम करते हैं। अगर आप किसी स्वनिर्मित करोड़पति से बात करना चाहते हैं तो आपको समय ऑफिस आवर के पहले या बाद का मिलेगा। सभी करोड़पति ऑफिस में अन्य स्टाफ के आने से पहले आते हैं और उनके जाने के बाद जाते हैं। यहाँ एक सूत्र है, जब आप काम कर रहे हैं तो पूरे समय काम करें, समय बर्बाद न करें। जब आप जल्दी उठते हैं तो खुद को काम में लगा दे। जब लोग आपसे बात करना चाहे तो उनसे माफी मांगे कि मुझे काम में वापस जाना है और अपना काम करें। अपने किसी भी काम, कपड़े धोना, बातें करना, पेपर पढ़ना कम न करें। जब आप काम कर रहे हैं तो पूरे समय काम करें। आज ही बहुत परिश्रम करने का प्रण ले। अपनी कंपनी में सबसे मेहनती स्टाफ बने। आपकी मेहनत लोगों का ध्यान आपकी ओर खींचेगी और आपको इसका परिणाम बहुत जल्द मिलेगा। अभ्यास कार्य। हर दिन जितने घंटे आप काम करते हैं उन्हें बढ़ाने की योजना करें। ऑफिस एक घंटे पहले पहुंचने का निर्णय ले। लंच समय में जब सब खा लेते हैं तब आप काम करें।
ऑफिस के एक घंटे बाद तक काम करें। हर दिन दो घंटे ज़्यादा काम करने से आपको दोगुना परिणाम मिलेगा।
सफलता का रहस्य सात, जीवन भर सीखने के लिए खुद को समर्पित करें। हर समय सीखना किसी भी क्षेत्र में सफलता के लिए कम से कम जरूरत है। डेनिस वेटले। आपने जिस क्षेत्र को चुना है वस्तुतः उसमें सीखने और सुधार लाने के लिए आपके पास असीमित सामर्थ्य है। आपके पास कहीं ज्यादा दिमाग, योग्यता और ज्ञान है जो आप बाकी के जीवन में इस्तेमाल कर सकते हैं। आप जितना सोचते हैं उससे कहीं ज्यादा स्मार्ट आप है। ऐसी कोई बाधा नहीं जिस पर आप काबू नहीं पा सकते। ऐसी कोई समस्या नहीं जो आप समाधान नहीं कर सकते। ऐसा कोई लक्ष्य नहीं जो आप हासिल नहीं कर सकते। बस आपको अपने दिमाग की शक्ति का उपयोग करना है।
लेकिन आपका दिमाग एक मांसपेशी की तरह है। ये तभी विकसित होगा जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे। ठीक वैसे ही जैसे मांसपेशी बनाने के लिए आपको कसरत करनी होती है, वैसे ही आपको अपनी मानसिक मांसपेशी को विकसित करने के लिए उससे काम करवाना होगा। अच्छी खबर यह है कि जितना आप सीखेंगे उतना ज्यादा आप सीख सकते हैं। ठीक उसी तरह जैसे स्पोर्ट्स में जितना आप खेलेंगे उतना अच्छा खेलते जाएंगे। आपका समर्पण सीखने के लिए जितना अच्छा होगा उतना अच्छा आप सीखेंगे। लीडर्स हमेशा सीखते रहते हैं। ये 21वीं सदी का सूत्र है। आपको अपने क्षेत्र में सफलता के लिए जीवन भर सीखते रहना होगा। आज ही ये तय करें कि आप अपने कौशल के विद्यार्थी बनेंगे और जीवन भर उस कौशल के लिए पढ़ते और सीखते रहेंगे। जीवन भर सीखने के लिए तीन सूत्र है। पहला सूत्र, अपने क्षेत्र में कम से कम 30 से 60 मिनट रोज पढ़ना। पढ़ाई और दिमाग का वही रिश्ता है जो कसरत और शरीर का होता है। हर दिन एक घंटा पढ़ने से आप सप्ताह में एक किताब पढ़ लेंगे। एक किताब हर सप्ताह मतलब हर साल 50 किताब, मतलब अगले 10 सालों में 500 किताबें। चूंकि औसतन आदमी साल में एक किताब से भी कम पढ़ता है, इसलिए अगर आप इस तरह पढ़ते हैं तो अपने क्षेत्र में बहुत आगे निकल जाएंगे। जीवन भर सीखने का दूसरा सूत्र है ऑडियो सुनना जब तक आप गाड़ी से ऑफिस जाते हैं। साधारणतः इंसान गाड़ी में हर साल तकरीबन 500 से 1000 घंटे बैठता है। अपनी गाड़ी को सीखने की मशीन में बदलिए। कभी भी अपनी गाड़ी बिना ऑडियो प्रोग्राम के न चलाए। बहुत से लोग इस ऑडियो प्रोग्राम से करोड़पति बन गए। यही कारण है कि ऑडियो प्रोग्राम को प्रिंटिंग प्रेस के आविष्कार के बाद महत्वपूर्ण खोज माना जाता है। जीवन भर सीखने का तीसरा सूत्र है, वो हर कोर्स या सेमिनार अटेंड करे जो आपको लगता है कि वो आपको अपने क्षेत्र में बेहतर बनने में मदद कर सकता है। किताब, ऑडियो प्रोग्राम और सेमिनार एक साथ मिलके आपकी 100 घंटे की बचत, हजारों डॉलर और सालों की मेहनत को बचा सकते हैं और आपकी आर्थिक सफलता में मदद कर सकते हैं। जीवन भर सीखते रहने का निर्णय आज ही ले। इससे आपकी जीविका में जो प्रभाव पड़ेगा आप दंग रह जाएंगे। ये आपके स्वनिर्मित करोड़पति बनने का प्रमुख कारण बन सकता है। अभ्यास कार्य, कोई एक विषय चुने जो आपको आपके क्षेत्र में ज्यादा प्रोडक्टिव और सक्षम बना सकता है। उस विषय में बहुत अच्छा करने की सोचे, इसे खुद से करना बनाए और तब इस विषय पर रोज पढ़े। इस विषय पर ऑडियो प्रोग्राम सुने, सेमिनार में जाए। इन सूत्रों पर ऐसे काम करें जैसे आपका भविष्य इस पर निर्भर हो और वास्तव में यह निर्भर है। सफलता का रहस्य 8, खुद को सबसे पहले पे करें। आपके कमाए पैसों में से कुछ हिस्सा आपका है और अगर आप पैसे नहीं जमा करते तो महानता के बीज आप में नहीं है। W Clement Stone.
आज संकल्प करें कि आप जीवन में जब तक काम करेंगे, अपनी आमदनी का 10 प्रतिशत बचत करेंगे और उसे निवेश करेंगे। हर महीने जब आप तनख्वाह पाएँगे तो 10 प्रतिशत आर्थिक संग्रह के लिए खास अकाउंट में डालेंगे। अगर हर महीने आप अपनी आमदनी का कुछ हिस्सा बचाते हैं और उसे म्यूचुअल फंड में डालते हैं तो वह 10 प्रतिशत का ब्याज देगा। इसका मतलब अगर कोई इंसान कम कमाता है, लेकिन शुरुआत से थोड़े थोड़े जमा करता है तो वो अपने कार्यकाल के अंत में करोड़पति बन जाएगा। जीवन भर बचत और निवेश बहुत आसान नहीं है। इसमें अद्भुत संकल्प और इच्छा शक्ति की ज़रूरत होती है। इसे एक लक्ष्य की तरह बनाना होगा। इसे लिखे, योजना बनाए और हर समय इस पर काम करे। लेकिन जब एक बार यह आदत बन जाएगी तो वास्तव में आपकी आर्थिक सफलता निश्चित हो जाएगी। किफायत का अभ्यास करें। हर चीज़ में किफायत। हर रुपए के साथ सावधानी बरते। हर खर्चे पर सवाल करें। हर ज़रूरी खरीदारी के लिए एक महीना नहीं तो कम से कम एक हफ़्ता विलंब करें। जितना विलंब आप करेंगे, खरीदारी उतनी अच्छी होगी और उतनी ही अच्छी कीमत पर आप उसे पाएँगे। लोग रिटायर होते समय गरीब होते हैं। इसका एक महत्वपूर्ण कारण है उमंग में आकर की गई खरीदारी। वो कुछ देखते हैं जो उन्हें अच्छा लगता है, बहुत कम सोचकर वो खरीद लेते हैं। वो पार्किंसन लो के शिकार हो जाते हैं जो कहता है, आय से मिलने के लिए व्यय बढ़ता है। इसका मतलब इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितना कमाते हैं। थोड़ा बचाकर आप सारे खर्च कर देंगे। आप कभी आगे नहीं बढ़ेंगे और कर्ज से बाहर नहीं आएँगे। लेकिन आपको पार्किंसन लो का शिकार नहीं होना है। अगर आप 10 प्रतिशत बचत नहीं कर सकते तो शुरुआत एक प्रतिशत बचत से करें। महीने की शुरुआत में ही इसे अलग कर ले। बाकी निन्यानवे प्रतिशत खर्चे के लिए रहने दे। जब आपको निन्यानवे प्रतिशत के साथ रहने की आदत हो जाए तो दो प्रतिशत बचाना शुरू करें। बाकी अट्ठानवे प्रतिशत खर्चे के लिए। एक साल के अंदर ही आप दस प्रतिशत बचत करने लगेंगे या पंद्रह प्रतिशत या बीस प्रतिशत। आपका बचत खाता और निवेश खाता भी बढ़ेगा। आप अपने खर्च पर ज़्यादा ध्यान देंगे। आपका कर्ज पूरा हो जाएगा। एक या दो साल के अंदर आर्थिक जीवन पर आपका नियंत्रण होगा और आप स्वनिर्मित करोड़पति बनने के रास्ते में होंगे। ये प्रक्रिया जिसने भी अपनाई है, सफल हुए हैं। आप भी कोशिश ज़रूर करें। अभ्यास कार्य। धन जमा करने के लिए एक खास अकाउंट खोले। उसमें पैसे डाले, चाहे वो कितना भी छोटा हो, और फिर उस पैसे में से डालते रहने का अवसर ढूंढे। इसे कैसे बढ़ाया जाए, इसका अध्ययन करें। इस विषय पर विशेषज्ञों की किताब और मैगजीन पढ़े। जब तक जमा करना, सीखना और पढ़ना बंद न करे, जब तक कि आप आर्थिक रूप से स्वतंत्र न हो जाए। सफलता का रहस्य नौ। अपने व्यवसाय के हर पहलू को सीखे। आप जो कर रहे हैं, अगर आप उसमें बहुत अच्छे बन जाते हैं तो आपको ज़्यादा पाने से और शीघ्रता से आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। डैन कैनेडी।
मार्केट बहुत अच्छे काम के लिए बहुत अच्छा इनाम देता है। औसतन काम के लिए औसतन इनाम और औसत से भी नीचे के काम के लिए आपको असफलता और निराशा मिलती है। आपने अपने लिए जिस क्षेत्र को चुना है, उसमें एक्सपर्ट बनना आपका लक्ष्य होना चाहिए। आपको हर छोटी बड़ी बातें सीखनी चाहिए जिससे आप और बेहतर काम कर पाए। अपने क्षेत्र में प्रकाशित हर मैगजीन पढ़े, नई किताब पढ़े और अध्ययन करें। अपने क्षेत्र में एक्सपर्ट द्वारा दिए गए कोर्स और सेमिनार में शामिल हो। हर मीटिंग में उपस्थित हो। अपने क्षेत्र के टॉप लोगों के साथ संबंध बनाए। इंटीग्रेटिव कॉम्प्लेक्सिटी लॉ कहता है, जो इंसान किसी क्षेत्र में सूचनाओं का इस्तेमाल कर सकता है, एकीकरण कर सकता है, बहुत जल्द वो उस क्षेत्र के टॉप में पहुँच जाएगा। अगर आप सेल्स में हैं तो अति महत्वाकांक्षी बने। सेलिंग प्रक्रिया के बारे में पढ़ते रहे। सेल्स के टॉप 20 प्रतिशत लोग बॉटम 80 प्रतिशत लोगों से 16 गुना ज़्यादा कमाते हैं। टॉप 10 प्रतिशत और भी ज़्यादा कमाते हैं। अगर आप मैनेजमेंट में हैं तो प्रमुख प्रोफेशनल मैनेजर बनने का प्रण ले। अगर आप खुद का व्यवसाय करते हैं या करने की सोच रहे हैं तो एंटरप्रेन्योरल कार्यनीति पढ़े और हर दिन नए सुझाव कोशिश करें। अपने व्यवसाय या पेशे में सबसे अच्छा बनने के लिए लक्ष्य बनाएँ। एक छोटी जानकारी, सुझाव आपके करियर में बहुत बड़ा बदलाव ला सकती है। इसे सोचना कभी बंद न करें। अभ्यास कार्य। अपने व्यवसाय को जाने। आपको भविष्य में अपने क्षेत्र में ऊपर जाने के लिए क्या गुण की ज़रूरत है, उस गुण को विकसित करने के लिए आज ही योजना बनाएँ और उस पर हर दिन काम करें। सफलता का रहस्य दस, खुद को दूसरों की सेवा में समर्पित करें। आपको जीवन में जो सब मिलता है, जो आप चाहते हैं, अगर आप अन्य लोगों की मदद करें, उसमें जो वो चाहते हैं। जिग जिगलर, आप दूसरों की जो मदद करते हैं, आपको हमेशा उसके अनुसार उसके अनुपातिक फल मिलेगा। सारे स्वनिर्मित करोड़पतियों को दूसरों की मदद करने का जुनून है। वो हर समय अपने ग्राहक के बारे में सोचते हैं। वो हर समय यह सोचते हैं कि उनके ग्राहक को दूसरों से बेहतर सेवा कैसे दे सकते हैं और वो नए नए तरीके अपनाते हैं। खुद से ये सवाल करते रहे, मेरा ग्राहक वास्तव में क्या चाहता है? मेरे ग्राहक की ज़रूरत क्या है? मैं अपने ग्राहक को दूसरों से बेहतर क्या दे सकता हूँ? अगर आज मेरे ग्राहक दूसरे से खरीद रहे हैं तो उसका कारण क्या है? मैं उन्हें क्या प्रस्ताव दूँ कि वो मेरे पास वापस आए? जीवन में आपकी सफलता हमेशा अनुपातिक होगी कि जितना आपको करना है, जितनी आपसे उम्मीदें हैं, उससे ज़्यादा आप क्या करते हैं।
आपको जितनी तनख्वाह मिल रही है, हमेशा उससे ज़्यादा काम करने की सोचे। अपने ग्राहक के लिए कुछ अधिक करें। याद रखें, अतिरिक्त माइल पर कभी ट्रैफ़िक जाम नहीं होता। आपके कार्य की सफलता आपके ग्राहक पर निर्भर करती है। इसका मतलब आपके बॉस, आपके सहकर्मी और वो जो आपसे खरीदते हैं, आपके ग्राहक है। आपके ग्राहक वो भी है जो अपनी सफलता या संतुष्टि के लिए आप पर निर्भर करते हैं। यहाँ एक सवाल है जो आपको हर दिन पूछने और जवाब देने की ज़रूरत है। मैं अपने ग्राहक को और अच्छी सेवा कैसे दे सकता हूँ? आप जो करते हैं उसे और अच्छा बनाने के तरीके ढूंढें। आपके ग्राहक की सेवा के तरीके में एक छोटा सा सुधार आपकी आर्थिक सफलता का प्रमुख कारण बन सकता है। अपने ग्राहक की सेवा में सुधार लाने के तरीकों के बारे में कभी सोचना बंद न करें। आज ग्राहक सेवा का महत्व पहले से कहीं ज़्यादा है। जब कभी ग्राहक आपसे किसी चीज़ के लिए पूछते हैं, आपका जवाब होना चाहिए, बिल्कुल, अभी ही। ये मीठे शब्द आपके ग्राहक सुनना चाहते हैं। अभ्यास कार्य। अपनी कंपनी के बाहर और अंदर अपने सबसे महत्वपूर्ण ग्राहक को चुनें। वो कौन लोग हैं जिस पर आप सबसे ज़्यादा निर्भर है? वो कौन लोग हैं जो आप पर सबसे ज़्यादा निर्भर करते हैं? आप उनका और अच्छा ख्याल रखने के लिए क्या कर सकते हैं? आज से ही शुरुआत करें।
सफलता का रहस्य ग्यारह। खुद के साथ और अन्य लोगों के साथ पूरी तरह से ईमानदार बने। सोच ही सारी संपत्ति, सारी सफलता, सारे लाभ, सारे प्रमुख खोज, सारे आविष्कार, सारे हासिलों की वास्तविक स्रोत है। क्लोड एम बिस्ट्रल। सबसे कीमती और सबसे आदरणीय गुण जो आप अपनी प्रतिष्ठा के लिए अपने अंदर विकसित कर सकते हैं, वो है ईमानदारी। आप जो भी करते हैं, उसमें पूरी तरह से ईमानदार बनिए। हर काम में अपनी ईमानदारी के साथ कोई समझौता नहीं। आपके शब्द बहुत कीमती है। आपके शब्द आपके कर्म है, आपका सम्मान है। हर सफल व्यवसाय विश्वास पर आधारित होता है। स्वनिर्मित करोड़पति बनने की सफलता इस बात से तय होगी कि कितने लोग आप पर विश्वास करते हैं, कितने लोग आपके लिए काम करने को उत्सुक है, कितने लोग आपको प्रतिष्ठा देते हैं, कितने लोग आपके उत्पाद और सेवा खरीदते हैं और कितने लोग कठिन समय में आपकी मदद करते हैं। आपका चरित्र आपसे बड़ी पूंजी है और आपका चरित्र निर्भर करता है आपकी ईमानदारी पर। ईमानदारी का पहला सूत्र है खुद के साथ ईमानदार बने हर चीज में। आप में जो सबसे अच्छा है उसके साथ ईमानदार बनिए। मतलब आप जो भी कर रहे हैं उसे बहुत अच्छी तरह करिए। ईमानदारी अंदर से प्रमाणित होती है, व्यक्तिगत ईमानदारी से और बाहर से आपके काम की गुणवत्ता से। ईमानदारी का दूसरा सूत्र है जीवन में अन्य लोगों के साथ ईमानदार बनिए। कभी भी ऐसा न करे या कहे जो आपको लगता है सही या ईमानदार नहीं है। किसी भी चीज के लिए ईमानदारी से समझौता न करे। यहाँ आपको खुद से हमेशा पूछने के लिए एक सवाल है, वो दुनिया कैसी होगी जिसमें सब मेरी तरह होंगे? ये सवाल आपको एक ऊँचा स्तर बनाने के लिए जोर डालेगा। ऐसे काम करें मानो आपके हर शब्द हर काम यूनिवर्सल लॉ बनेंगे। ऐसे बड़े मानो सब आपको देख रहे हैं और आप जैसे बन रहे हैं। और जब दुविधा हो वही करे जो आपको सही लगे, चाहे वो जो भी हो, उसकी कीमत जो भी हो।
अभ्यास कार्य। आपके जीवन की लगभग सभी समस्याओं का समाधान हो जाएगा अगर आप अपने सिद्धांत को रखें। वो क्या है? आप किस पर विश्वास करते हैं? जब कभी भी आप तनाव का अनुभव करते हैं, इसका मतलब आप अपने सिद्धांत के साथ समझौता कर रहे हैं। जो भी हो, उसे समझौता न करें।
सफलता का रहस्य बारह। अपनी प्रमुख प्राथमिकता चुने और उस पर एकाग्रता से काम करें। दो दिमाग वाला आदमी अपने हर तरीके में अस्थायी होता है। आपके हाथों में जो काम आया है वो करे। Brian Tracy. अगर आप प्राथमिकता बनाने की आदत डालें और उस पर एकाग्र होकर काम करें तो आप वास्तव में जीवन में कुछ भी हासिल कर सकते हैं। वो जो बहुत पैसा कमाते हैं, संपत्ति बनाते हैं और आर्थिक सफलता पाते हैं, उनकी सफलता का एक प्रमुख कारण ये भी है। अपने लिए सबसे प्राथमिक काम चुनना और तब उस पर तब तक काम करना जब तक कि वो पूरा न हो जाए। आपकी इच्छा शक्ति, आपकी अनुशासनता और आपके व्यक्तिगत चरित्र की परीक्षा है। अगर आप सफलता चाहते हैं तो यह सबसे कठिन लेकिन सबसे महत्वपूर्ण काम है। यहाँ एक सूत्र है, जब आप लक्ष्य बनाते हैं तो उसे हासिल करने के लिए आपको जो भी करना है उसकी सूची बनाए, उसे प्राथमिकता के आधार पर बांटे और तब खुद से ये चार सवाल करें। पहला सवाल, मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण काम क्या है? आपके काम और व्यवसाय के लिए अन्य सभी चीजों से अधिक महत्वपूर्ण क्या है? दूसरा सवाल, मुझे पैसे क्यों दिए जा रहे हैं? मुझे किस काम के लिए रखा गया है? रिजल्ट पर ध्यान दे, न कि क्रिया पर। तीसरा सवाल, वो कौन सा काम है जो केवल मैं कर सकता हूं? अगर अच्छे से करूं तो क्या अंतर होगा? ये काम केवल आप कर सकते हैं। अगर आप ये नहीं करेंगे तो ये नहीं होगा, लेकिन अगर ये आप करें तो इसका आपके व्यवसाय और व्यक्तिगत जीवन पर बहुत असर पड़ेगा। वो काम क्या है? चौथा सवाल, मैं अपने समय का सबसे अच्छा उपयोग कैसे कर सकता हूं? इस सवाल का हर समय केवल एक जवाब होगा, अपने समय का सबसे अच्छा उपयोग और तब उस काम को शुरू करना आपकी आर्थिक सफलता का सूत्र है। अंत में एक काम पर एकाग्र होकर काम करना शुरू करें। सबसे महत्वपूर्ण काम, वो काम तब तक करे जब तक कि वो सौ प्रतिशत पूरा नहीं हो जाता। दूसरी ओर ध्यान न जाने दे। खुद को वो काम करने के लिए तब तक प्रेरित करते रहे जब तक कि वो पूरा नहीं हो जाता। अच्छी खबर यह है कि जब आप लगातार प्राथमिकता बनाने और सबसे महत्वपूर्ण काम पर एकाग्रचित होकर काम करेंगे तो आप जल्द ही उच्च स्तर का काम करने की आदत बना लेंगे। ये आदत तब ऑटोमेटिक हो जाएगी और आपकी सफलता वास्तव में तय हो जाएगी। ये एक अकेली आदत ही आपको स्वनिर्मित करोड़पति बना सकती है। अभ्यास कार्य, वो सबसे महत्वपूर्ण चीज क्या है जो आप अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए अभी कर सकते हैं? उसे ढूंढें और तब उसे करने के लिए खुद को अनुशासित करें।
तब तक जब तक कि वो शत प्रतिशत पूरा नहीं हो जाता। आपकी ये करने की योग्यता अकेले ही आपका जीवन बदल सकती है। सफलता का रहस्य तेरह। विश्वसनीयता और शीघ्रता के लिए अपनी प्रतिष्ठा बनाए। अपना काम करे, केवल काम नहीं, अपने सामर्थ्य से थोड़ा ज़्यादा करे। वो थोड़ा ज़्यादा काम बाकी के काम से ज़्यादा मूल्यवान है। डीन ब्रिगस। समय 21वीं शताब्दी का सबसे बड़ा धन है। आज हर कोई अद्भुत हड़बड़ी में है। ग्राहक जिन चीज़ों को जानते भी नहीं थे, वो उसे कल की तारीख में चाह रहे हैं। लोगों का धैर्य कम होता जा रहा है। अगर उन्हें कोई बेहतर सेवा देता है तो वफादार ग्राहक रातों रात अपने सप्लायर्स बदल देते हैं। तुरंत की संतुष्टि अब शीघ्र नहीं रह गई। आपका काम है इस गति के लिए प्रतिष्ठा बनाना। अति आवश्यकता को समझे। काम करने के लिए भाव विकसित करे। मौका मिलते ही आगे बढ़े। अगर किसी को किसी चीज़ की ज़रूरत है तो तीव्रता से काम करे। अगर आपके बॉस या आपका ग्राहक किसी चीज़ के लिए कहते हैं तो सबसे पहले उनका काम ऐसे करे कि वो तंग रह जाए। आपने यह सुना होगा, जब आप कोई काम चाहते हैं तो उसे किसी व्यस्त इंसान को दे। जो लोग जल्दी काम करने की प्रतिष्ठा बनाए रखते हैं, उन्हें अवसर ज़्यादा मिलता है, वो ज़्यादा से ज़्यादा काम पाते हैं। जब आप सबसे प्रमुख काम चुनने की योग्यता और इसे जल्दी और अच्छे से करने की क्षमता एक साथ रखते हैं तो आप खुद को आगे बढ़ा पाते हैं। आपके लिए वो दरवाजे भी खुल जाते हैं जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। अभ्यास कार्य। किसी एक मुख्य काम को चुने जो आप शुरू कर रहे हैं या अंत करने वाले हैं और उस पर तुरंत काम करने का प्रण ले। ये जादुई शब्द दोहराते रहे। अभी करे, इसे अभी करे, इसे अभी करे। सफलता का रहस्य चौदह। शिखर से शिखर तक चढ़ने के लिए तैयार रहिए। जीत कभी भी कभी कभी हासिल होने वाली चीज़ नहीं है। यह हमेशा की चीज़ है। विंस लोम्बार्डी। ठीक एक पहाड़ आरोही की तरह जो एक चोटी पर पहुँचता है और फिर दूसरी चोटी पर पहुँचने के लिए उसे घाटी में नीचे आना होता है, आपका जीवन भी उतार चढ़ाव की एक श्रृंखला होगा। आपने सुना होगा, जीवन एक प्रक्रिया है, दो कदम आगे और एक कदम पीछे। सभी बिज़नेस जीवन चक्र और दौर के बने हैं। चक्र कभी ऊपर है तो कभी नीचे। व्यवसाय में बदलाव प्रायः इंडस्ट्री में बदलाव ला देते हैं। आज का युग इंटरनेट का है। टेक्नोलॉजी का सभी दिशा में प्रसार हो रहा है। ये हमारे पुराने विश्वास और सुझावों, जिससे पहले व्यवसाय हुआ है, उसको बदल रहे हैं। दीर्घकालीन दृष्टिकोण विकसित करें। आप जो भी करते हैं, दूर तक सोचे। भविष्य के अगले दो, तीन, चार, पांच साल की योजना करें। जीवन के छोटे मोटे उतार चढ़ाव में भावनाओं में न बहे। खुद को हर समय याद दिलाते रहे कि आपके जीवन में सब कुछ चक्र में चलता है। छोटे मोटे बदलाव में शांत और स्थिर रहे। जब आपका लक्ष्य स्पष्ट है और आप उस पर रोज काम कर रहे हैं, कुछ सालों बाद आपके दौर की दिशा ऊपर और आगे की ओर हो जाएगी।
अभ्यास कार्य। आपके व्यवसाय के प्रमुख चक्र और दौर को ढूंढे। मार्केट कहाँ जा रहा है, क्या बदल रहा है और आपको इस बदलाव में कैसे ढलना है। कल की बेहतर दुनिया के लिए आज आपको क्या कदम लेने चाहिए ताकि आप कल लाभान्वित हो। आपका जवाब जो भी हो, वो कदम आज ही उठाए। सफलता का रहस्य पंद्रह। हर एक चीजों में स्व अनुशासन का अभ्यास करें। स्व अनुशासन ऐसी योग्यता है जो आपसे वो करवाएगी जो आपको करना चाहिए और जब आपको करना चाहिए, चाहे आपको वो पसंद हो या नहीं। अल्बर्ट हैबर्ड। स्व अनुशासन जीवन में सफलता और स्वनिर्मित करोड़पति बनने का महत्वपूर्ण तत्व है। जो आपको करना है उसके लिए अगर आप खुद को अनुशासित कर सकते हैं, चाहे आपकी इच्छा हो या न हो, तो वास्तव में आपकी सफलता निश्चित है। स्वनिर्मित करोड़पति बनने का सूत्र है दीर्घकालीन दृष्टिकोण रखने के साथ साथ लघुकालीन संतुष्टि को विलंबित करने की योग्यता। आर्थिक रूप से स्वतंत्र बनने के लिए दीर्घकालीन लक्ष्य बनाए। हर एक दिन के हर एक खर्च को अनुशासित करें। आपको केवल वही करना है जो आपको आपके दीर्घकालीन लक्ष्य तक पहुंचने की निश्चितता देता है। स्व अनुशासन में आवश्यकता है स्वप्रभुत्व, स्वनियंत्रण, स्वजिम्मेदारी और स्वदिशा की। सफल और असफल लोगों के बीच का एक प्रमुख अंतर है। सफल लोग उन चीजों को करते हैं जिन्हें करना असफल लोग पसंद नहीं करते। वो चीजें क्या है? वास्तविकता में सफल लोग भी उन चीजों को करना पसंद नहीं करते, फिर भी वो करते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि जीवन में उनकी जो आकांक्षाएं हैं उन्हें पाने के लिए उन्हें ये कीमत चुकानी होगी। सफल लोग खुशहाल रिजल्ट के बारे में ज्यादा सोचते हैं, जबकि असफल लोग खुशहाल प्रक्रिया के बारे में सोचते हैं। सफल लोग लक्ष्य को हासिल करने के लिए काम करते हैं, वो काम जो मुश्किल है किंतु महत्वपूर्ण है, जबकि असफल लोग उन कामों को करते हैं जो आसान है, जिन्हें करने में उन्हें मजा आता है, जो तुरंत का आनंद देता है। अच्छी खबर यह है कि स्व अनुशासन आपको हर दिशा में मजबूत बनाएगा। आप जब भी इसका अभ्यास करेंगे, ये आपका सम्मान बढ़ाएगा। आप खुद को ज्यादा पसंद करने लगेंगे और ज्यादा मान देने लगेंगे और आप स्व अनुशासन छोटी-छोटी बातों में जितना लाएंगे, यह आपको बड़ी चीजों में उतना ही मदद करेगा। याद रखें, जीवन में हर चीज एक परीक्षा की तरह है। हर दिन, हर घंटे और यहां तक कि हर मिनट आप परीक्षा दे रहे हो। स्वप्रभुत्व, स्वनियंत्रण और स्वजिम्मेदारी की परीक्षा। परीक्षा ये है कि क्या आप खुद से उन कामों को करवा पा रहे हैं जो जरूरी है, जब तक वो पूरा नहीं हो जाता। परीक्षा ये है कि क्या आप अपने दिमाग को उस जगह रख पा रहे हैं जो आप चाहते हैं या आप अपने गुजरे दिनों की समस्याओं से घिरे हुए हैं। जब आप परीक्षा पास करते हैं तब आप आगे की ओर बढ़ेंगे। जब तक आप परीक्षा पास करते हैं आप आगे बढ़ते रहेंगे। सफलता बहुत सारा अनुशासन मांगती है। जैसा कि जिम रोन कहते हैं, अनुशासन का वजन रुई जैसा है और असफलता का पत्थर जैसा।
अभ्यास कार्य। एक बार में एक चीज बदले। अपने जीवन में उस एक क्षेत्र को चुनें जहां अनुशासन के अभाव में आपको सफलता नहीं मिल पा रही। उस क्षेत्र में अनुशासन लाने का निर्णय आज ही ले। दूसरों को अपने निर्णय के बारे में कहे। जब तक नई आदत न बने कोई अपवाद न सुने। ये निर्णय अकेले ही आपका जीवन बदल सकता है। सफलता का रहस्य सोलह। अपनी स्वाभाविक सर्जनात्मकता को बाहर निकाले। कल्पना यथार्थ से ज्यादा महत्वपूर्ण है। अल्बर्ट आइंस्टाइन। यहां कुछ और अच्छी खबरें हैं। आप एक समर्थ प्रतिभाशाली व्यक्ति हैं। आप जितनी कल्पना कर सकते हैं उससे कहीं ज्यादा स्मार्ट है। आपने अब तक जितना इस्तेमाल किया है आपके पास उससे कहीं अधिक दिमाग और योग्यता है। आपके दिमाग के पास 10 अरब सेल है जो न्यूरॉन और डेंड्राइट्स के द्वारा अन्य बीस हजार सेल से जुड़े हुए हैं। इसका मतलब आपके दिमाग के सेल का परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन विश्व के कुल माने जाने वाले मॉलिक्यूल से ज्यादा है। आपके सुझाव को विकसित करने की योग्यता आपकी सफलता के लिए असीमित है। इसका मतलब आपके सफल होने की योग्यता भी असीमित है। आपकी सर्जनात्मकता में स्फूर्ति के लिए तीन तत्व है। पहला, तीव्रता से वांछित लक्ष्य, दूसरा, समस्या पर दबाव डालना और तीसरा, केंद्रित सवाल। आप लक्ष्य को हासिल करने में अपने दिमाग को जितना केंद्रित करेंगे, जीवन की समस्याओं को समाधान करने, सवालों के जवाब पाने में उतनी ही स्मार्ट बनेंगे और भविष्य में आपका दिमाग और बेहतर काम करेगा। आपका मस्तिष्क, आपकी सर्जनात्मकता एक मांसपेशी की तरह है। आप इसको इस्तेमाल जितना करेंगे ये उतनी लचीली और मजबूत बनेगी। आप वास्तव में अपना आईक्यू बढ़ा सकते हैं। अपने आप को सारा दिन रचनात्मक कामों में लगाए और याद रखिए, सर्जनात्मकता सुधार का दूसरा शब्द है। हर समय एक नया सुझाव आपको आपके रिजल्ट तक पहुंचने का एक नया, बेहतर, शीघ्र, सस्ता, आसान तरीका देगा। ठीक वैसे ही जैसे आप मांसपेशियों को गहन परिश्रम के बाद बनाते हैं, दिमागी कसरत से आपका दिमाग बढ़ेगा। यह आपके लिए मस्तिष्क क्षमता बढ़ाने और अपने बहुत अच्छा कर पाने के गुण को स्फूर्ति में लाने के लिए एक अभ्यास करें। कागज का एक पन्ना ले, अपने सबसे महत्वपूर्ण लक्ष्य को लिखे या सबसे प्रमुख समस्या सवाल के रूप में ऊपर लिखे, जैसे अगले 24 या 36 महीनों में मैं अपनी आमदनी दोगुना कैसे कर सकता हूं। अब खुद को अनुशासित करने के कम से कम 20 अलग-अलग जवाब लिखे। अपने जवाब में से एक को चुने और उस पर काम करना शुरू कर दे। रिजल्ट देखकर आप दंग रह जाएंगे। अभ्यास कार्य, आप अपनी सबसे कठिन समस्या या सबसे आकांक्षी लक्ष्य को लिखें और तब कल्पना करें कि समस्या का समाधान हो गया या लक्ष्य हासिल हो गया। समाधान या प्राप्ति कैसी दिख रही है। इस रिजल्ट को लाने के लिए आप तुरंत क्या कर सकते हैं। याद रखें, कार्यवाही ही सब कुछ है। सफलता का रहस्य सत्रह, सही लोगों के साथ रहे।
पांच सालों में आप वही इंसान रहेंगे सिवाय उन लोगों के लिए जिनसे आप मिलते हैं और किताबों के जो आप पढ़ते हैं। चार्ली जोन्स। आपके जीवन में आपकी सफलता या खुशी का पूरे पचासी प्रतिशत इस बात पर निर्भर करता है कि आपके व्यक्तिगत या व्यावसायिक जीवन में अन्य लोगों के साथ कैसे संबंध है। आपके संबंध लोगों के साथ जितने सकारात्मक होंगे, आप जीवन में उतने ज्यादा सफल बनेंगे और उतने ज्यादा खुश रहेंगे और उतना ही आगे बढ़ेंगे। वास्तव में आपके जीवन के हर टर्निंग पॉइंट पर कोई ना कोई जरूर होगा, या तो वो आपकी मदद के लिए नहीं तो आपके जीवन में बाधा डालने के लिए। सफल लोग अच्छे रिश्ते बनाने और निभाने की आदत डालते हैं। वो अच्छे लोगों से मेल जोल बढ़ाते हैं। परिणाम स्वरूप वो उन लोगों से कहीं अधिक सफल होते हैं जो हर रात घर जाकर टीवी देखते हैं। हर चीज में संबंध की अहम भूमिका होती है। आपकी सारी समस्या गलत आदमी के साथ गलत संबंध बनाने का परिणाम होती है और आपकी सफलता अच्छे लोगों के साथ अच्छे संबंध बनाने की। आप उनकी मदद करते हैं और वो आपकी। आपकी नब्बे प्रतिशत सफलता निर्भर करती है आपके मेलजोल पर, वैसे लोग जिनके साथ आप ज्यादा समय बिताते हैं। आप एक गिरगिट की तरह है, जिन लोगों के साथ आप ज्यादातर समय रहते हैं आप उनकी प्रवृत्ति, धारणा, स्वभाव का अनुसरण करते हैं। अगर आप एक सफल इंसान बनना चाहते हैं तो सकारात्मक लोगों के साथ मेलजोल रखें, उनके साथ संबंध रखें जो आशावादी है, जिनके पास लक्ष्य है, जो जीवन में आगे बढ़ रहे हैं। निराशावादी लोगों से दूर रहे। स्वनिर्मित करोड़पति हमेशा नेटवर्क बनाते हैं। वो उद्योग और कारोबार की हर मीटिंग में भाग लेते हैं, लोगों से मिलते हैं, खुद को अन्य लोगों के साथ संपर्क में लाते हैं, सोशल जीवन बनाते हैं, औरों से उनके और उनके व्यवसाय के बारे में जानते हैं। यह एक बहुत अच्छी रणनीति है। जब भी आप किसी नए आदमी से मिले, उनसे उनके व्यवसाय के बारे में बात करें, उनसे खासकर वो बातें पूछे जिनकी आपको जरूरत है और फिर जितनी जल्दी संभव हो उनके पास ग्राहक भेजे। हमेशा देने की सोचे, न कि लेने की। नेटवर्क बनाने का सबसे अच्छा तरीका है औरों को उनके व्यवसाय में मदद करना। उनसे वापसी की उम्मीद कभी न करें। आप जितना देंगे आपको उस जगह से उतना मिलेगा जहां से आपने उम्मीद भी न की होगी। अभ्यास कार्य। अपने जीवन में वर्तमान और भविष्य दोनों के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण लोग हैं उन्हें ढूंढें। आप उनके या उनके काम के लिए क्या करेंगे कि वो भी आपकी मदद के लिए तैयार रहेंगे। आप बिना रिटर्न की उम्मीद किए उनके लिए क्या कर सकते हैं। याद रखें, आप पहले बोएंगे फिर खाएंगे। सफलता का रहस्य अठारह। अपने स्वास्थ्य का अच्छा ख्याल रखें। सफलता की कुंजी एक स्वस्थ शरीर में स्वस्थ दिमाग है। थियोडर रूजवेल्ट।
दीर्घकालीन और फिजिकल फिटनेस को ध्यान में रखकर देखा जाए तो हम लोग मानव इतिहास के सबसे अच्छे समय में जी रहे हैं। आज आप ज़्यादा जी सकते हैं और बेहतर जी सकते हैं। आपको अच्छे स्वास्थ्य के साथ 80 या 90 या 100 साल जीने का लक्ष्य बनाना चाहिए। अगर आप यह निर्णय ले ले तो आप यह कर सकते हैं। पहला, कम से कम 80 साल जीने का लक्ष्य बनाए। फिर अपने आज के स्वास्थ्य संबंधित चीजों को देखें। फिर खुद से पूछे, जिस तरह से आप जी रहे हैं, क्या यह तरीका आपको 80 साल की उम्र तक स्वस्थ रखेगा? दीर्घ, खुशहाल और स्वस्थ जीवन जीने के तीन सूत्र है। पहला है सही वजन। अपने वजन को नियंत्रण में रखने का लक्ष्य बनाए और बाकी के जीवन में फिट रहे। वजन घटाने और शारीरिक फिटनेस के लिए पांच शब्दों का एक फॉर्मूला है, eat less and exercise more, कम खाना और अधिक कसरत करना। दूसरा सूत्र है उचित संतुलित आहार और उसका सूत्र है बेहतर खाए, कम खाए, प्रोटीन, फल, सब्जी ज्यादा खाए। अपने जीवन से मिठाई, कोल्ड ड्रिंक, कैंडी और चीनी वाले भोजन निकाल दे। अलग से नमक लेना बंद करना और मैदा खाना बंद करना। तीन बार ज्यादा मात्रा में न खाकर चार या पांच बार कम मात्रा में खाए। जब आप अपने खाने की आदत को नियंत्रण में कर लेंगे तो जीवन के अन्य हिस्सों पर भी नियंत्रण पा लेंगे। दीर्घ आयु का तीसरा सूत्र है उचित व्यायाम। इसमें जरूरत है सप्ताह में लगभग 200 मिनट कठिन शारीरिक व्यायाम की या औसतन 30 मिनट रोजाना। आप सप्ताह में तीन से पांच दिन 30 से 60 मिनट तक तेजी से चलकर इसे पूरा कर सकते हैं। अगर आप वास्तव में सीरियस है तो आपको हेल्थ क्लब ज्वाइन करना चाहिए या अपने घर में ही फिटनेस उपकरण लाना चाहिए और व्यायाम करना चाहिए। बहुत अच्छे शारीरिक स्वास्थ्य और दीर्घायु का सूत्र है अपने स्वास्थ्य के स्तर का स्पष्ट खास लक्ष्य बनाना, योजना करना और हर दिन उस पर काम करना। स्वास्थ्य का ये प्रण स्वनियंत्रण और स्व अनुशासन मांगता है, लेकिन इसका नतीजा भी असाधारण होता है। अगर आपका लक्ष्य 10 लाख रुपए जमा करने का है तो स्वास्थ्य लक्ष्य होना चाहिए ज्यादा से ज्यादा जीना, ताकि आप अपने पैसे से जीवन में आनंद प्राप्त कर सके। अभ्यास कार्य। उन स्वास्थ्य संबंधी आदतों को जानें जो आपको स्वस्थ और स्फूर्तिदायक रहने के लिए जरूरी है। शायद सारे स्वीट डिश एक साथ अलग कर देना और तब इसे व्यक्तिगत चुनौती की तरह ले, जब तक कि आपको अच्छे सेहत की आदत पूरी तरह से न हो जाए। सफलता का रहस्य 19। निर्णायक और कर्मठ बने। तकलीफों के समंदर को बाहों में भर ले और ये करते हुए उन्हें खत्म कर दे। विलियम शेक्सपियर। स्वनिर्मित करोड़पति के गुणों में एक ये है कि वो बहुत सावधानी, ध्यान से सोचते हैं और फिर शीघ्रता से निर्णय लेते हैं। वो खुद को कार्यवाही के लिए अनुशासित करते हैं और उसे जारी रखने के लिए वो जल्दी आगे बढ़ते हैं और फीडबैक लेते हैं। अगर वो पाते हैं कि उनसे गलती हुई है तो वो जल्दी से उसे सही करते हैं और कुछ और कोशिश करते हैं।
आपके लिए सफलता का सूत्र है कोशिश करना। सफल लोग निर्णायक होते हैं और वह अन्य लोगों से कहीं ज़्यादा कोशिश करते हैं। लॉ ऑफ़ प्रोबेबिलिटी के अनुसार अगर आप सफल होने के लिए बहुत बार कोशिश करते हैं तो आप सही समय पर सफल हो जाएँगे। असफल लोग निर्णय नहीं ले पाते। उन्हें पता होता है कि उन्हें ये करना चाहिए या ये नहीं करना चाहिए, लेकिन एक मज़बूत निर्णय लेना उनके चरित्र में नहीं है या उनके पास संकल्प शक्ति नहीं है। वो कभी आर्थिक स्वतंत्रता हासिल नहीं कर पाते। वो उससे कहीं कम पाते हैं जितना कि उनके लिए संभव था। जब आप निर्णायक बनते हैं, आप शीघ्रता से जीवन में चलते हैं। अन्य लोगों के मुकाबले आप एक दिन में कहीं ज़्यादा काम करते हैं। अपने आसपास के लोगों से कहीं आगे बढ़ते हैं। आप खुद को ज़्यादा ऊर्जा, स्फूर्ति और प्रेरणा में टैप करते हैं और ये आपको बहुत आनंद देता है और तब ये सकारात्मक ऊर्जा आपको आपके लक्ष्य की ओर तेज़ी से बढ़ाता है। अभ्यास कार्य, खुद से पूछे, वो क्या काम मैं अभी तुरंत करूँ तो उसका मेरे नतीजे पर बहुत सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। इसका जवाब जो भी हो, उसे तुरंत करे। सफलता का रहस्य बीस। असफलता को अपना विकल्प कभी न बनाए। डरने के लिए कुछ भी नहीं है डर के अलावा। Franklin D Roosevelt. असफल होने का डर वयस्क जीवन में सफलता की सबसे बड़ी रुकावट है। याद रखें, असफल होने से आप और ज़्यादा मज़बूत बनते हैं। आपका संकल्प और भी दृढ़ हो जाता है। असफलता का डर या पहले से ही खुद को असफल मान लेना आपको अपंग बना सकता है। सफलता के रास्ते में जाने से ये आपको पीछे खींचेंगे। एक नौजवान जर्नलिस्ट ने एक बार आईबीएम के संस्थापक थॉमस जे वॉटसन सीनियर से पूछा, वो इतनी तेज़ी से इतने सफल कैसे हो गए? वॉटसन ने इसका जवाब बहुत ही सुंदर शब्दों में दिया, अगर आप तेज़ी से सफलता चाहते हैं तो अपनी असफलता का डर दोगुना कर दीजिए। सफलता असफलता के बहुत दूर रहती है। आगे बढ़ने का साहस करें। स्वनिर्मित करोड़पति हमेशा अपने लक्ष्य की दिशा में रिस्क लेने को उत्सुक रहते हैं। आपकी रिस्क लेने की प्रवृत्ति आपके धनवान होने की उत्सुकता का इंडिकेटर है। आपने जब भी रिस्क की परिस्थिति का सामना किया है, खुद से यह सवाल करें, अगर मैं आगे बढ़ता हूँ तो सबसे खराब वो क्या चीज़ है जो हो सकती है? और फिर जैसा स्वनिर्मित करोड़पति जे पॉल गेट्टी ने कहा, ये जो भी है, ये नहीं होगा, आपको ये सुनिश्चित करना होगा। सच ये है कि सब लोग असफलता से डरते हैं, सब गरीबी और घाटे से डरते हैं, लेकिन स्वनिर्मित करोड़पति लगातार हिम्मत से इस डर का सामना करते हैं और हर हाल में कार्यवाही करते हैं।
राल्फ डब्ल्यू इमरसन ने लिखा है, अपने जीवन में उन तमाम चीजों को करें जिससे आप डरते हैं। ऐसा करने से डर का मरना निश्चित है। जब आप हिम्मत से काम करते हैं, आपके अंदर एक शक्ति आती है। हर काम आपका साहस बढ़ाता है। जब भी आप सफलता की आशा किए बिना आगे की दिशा में कदम बढ़ाएँगे, आपका भय खत्म हो जाएगा और आपका साहस और आत्मविश्वास बढ़ेगा और आखिरकार आप उस जगह पहुँच जाएँगे जहाँ आप किसी बात से नहीं डरेंगे। शायद सबसे अच्छी पंक्ति फिल्म अपोलो 13 में यूजीन फ्रांस से आई, जो फिल्म में मिशन कंट्रोल के हेड है। जब उनसे चारों तरफ लोगों ने यह सोचना शुरू किया कि संभवतः अंतरिक्ष यान और अंतरिक्ष यात्री डूबने वाले हैं, तो उन्होंने जोर से उद्घोषणा की, असफलता विकल्प नहीं है। आपका काम है खुद को वचन देना, स्वनिर्मित करोड़पति बनने का। आपका काम है खुद के लिए लक्ष्य बनाना, उसे लिखना और हर दिन उसके लिए काम करना। आपको खुद को हर दिन ये याद दिलाना है कि हर समस्या या कठिनाई में असफलता विकल्प नहीं है। ये आपको अन्य किसी चीज से ज्यादा दीर्घकालीन सफलता की निश्चितता देगा। अभ्यास कार्य, अपने जीवन के सबसे प्रमुख डर को जानें, जैसे असफलता, छांटा जाना, आलोचना और उस काम को करने का प्रण ले जैसे कि डर न हो। कल्पना करें कि अगर आप इस दिशा में काम करते हैं तो आपकी सफलता निश्चित है। तब इसे करना शुरू करें। सफलता का रहस्य 21, दृढ़ता परीक्षा पास करें। दृढ़ता की जगह कोई नहीं ले सकता, प्रतिभा भी नहीं। प्रतिभाशाली लोगों के असफल हो जाने की कहानियाँ सबसे आम है, जीनियस भी नहीं। किसी जीनियस को उसका हक न मिलना अब तो एक कहावत बन गई है। शिक्षा भी नहीं। दुनिया बहुत शिक्षित लोगों से भरी पड़ी है। दृढ़ता और लगन ही सर्वशक्तिमान है। कैल्विन कूलिज। दृढ़ता चरित्र का अति बलशाली गुण है। जैसे स्टील के लिए कार्बन है, ठीक वैसे ही चरित्र के लिए दृढ़ता। ये अति आवश्यक गुण है। जीवन में सफलता के लिए ये महत्वपूर्ण है। यहाँ सफलता और दृढ़ता का एक प्रमुख रहस्य है। अगर आप सफलता के रास्ते पर जाने के लिए काम कर रहे हैं तो अपने दिमाग को बाधा और निराशा के लिए पहले से तैयार कर लीजिए। आप पहले से प्रण कर ले कि चाहे जो भी हो, आप हार नहीं मानेंगे, दृढ़ रहेंगे। जब आप कठिनाइयों और समस्याओं से पराजित हो जाते हैं, उस समय आपके पास दृढ़ता बनाने का पर्याप्त समय नहीं रहेगा। लेकिन अगर आप पहले से ही उन उतार चढ़ाव के लिए तैयार रहेंगे जो टल नहीं सकता, तो जब आप उसका सामना करेंगे तो आप मानसिक रूप से तैयार रहेंगे। अनुपयुक्त समय और कठिनाइयों का सामना करने के लिए दृढ़ता एक ऐसा गुण है जो अन्य किसी चीज से ज्यादा आपकी सफलता को तय करेगा। यह आपकी प्रमुख व्यक्तिगत पूंजी हो सकती है।
सही मायने में दृढ़ता खुद पर आपके विश्वास और सफलता के लिए आपको योग्यता का सही मापदंड है। याद रखें, जीवन एक परीक्षा है। आपको आपकी सफलता के लिए दृढ़ता की परीक्षा देनी होगी, उसे पास करना होगा और ये परीक्षा अक्सर अचानक आती है। ये कभी भी हो सकती है और प्रायः उस समय जब आपने उम्मीद न की हो। ये वो समय है जब आप खुद को और अपने आसपास के लोगों को ये दिखाते हैं कि आप किस मिट्टी के बने हैं, आप क्या कर सकते हैं। ग्रीक दार्शनिक एपिक्टेट्स ने एक बार लिखा था, परिस्थितियां व्यक्ति को नहीं बनाती, उनको तो व्यक्ति केवल महसूस करता है। आपके जीवन में एक चीज जो टाली नहीं जा सकती वो है बार बार संकट का आना। अगर आप एक व्यस्त जीवन जी रहे हैं तो हर दो या तीन महीनों में आप संकट का सामना करते हैं। इस संकट को टाला नहीं जा सकता। आपके पास जितना बड़ा लक्ष्य होगा, आपके सपने जितने बड़े होंगे, स्वनिर्मित करोड़पति बनने का जुनून जितना ज्यादा होगा, आप उतने ज्यादा संकट और समस्या का सामना करेंगे। इस संकट को नियंत्रण में करने का एकमात्र उपाय है संकट और कठिनाइयों में शांति से निपटना। और अच्छी खबर यह है कि आप इसे जितने धैर्य और सकारात्मक तरीके से निपटेंगे, आप उतने ही मजबूत बनेंगे और एक दिन आप उस जगह पहुंच जाएंगे जहां आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। आप प्रकृति के एक बल की तरह हो जाएंगे, आपको कोई भी नहीं रोक सकता। आप ऐसे इंसान हो जाएंगे जो कभी हार नहीं मानता, चाहे जितनी भी कठिनाई हो। आपके रास्ते में जो भी रुकावट आए, आप आगे बढ़ने का रास्ता ढूंढ लेंगे, आप आगे की ओर बढ़ते रहेंगे। अभ्यास कार्य। आज आप अपने जीवन में किस सबसे कठिन परिस्थिति का सामना कर रहे हैं, ये जो भी है उसे ये माने कि वो इस समय आपके पास आपको मूल्यवान सीख देने के लिए भेजा गया है, ताकि आप भविष्य में और सफल हो सके। वो सीख क्या हो सकती है? अभी से हर कठिनाई या अपने हर पराजय में कुछ सीख ढूंढने की कोशिश करें। यह आपको एक स्वनिर्मित करोड़पति बनने में मदद करेगा। कंक्लूजन। सफलता अवश्यंभावी है। मुझे इस किताब के सबसे महत्वपूर्ण संदेश को दोहराने दे। सफलता का पूर्वानुमान हो सकता है। ये किस्मत की बात या घटना या सही समय सही जगह होना नहीं है। सफलता उतनी ही अवश्यभावी है जितना कि ये सच कि सूरज पूरब में उगता है और पश्चिम में डूबता है। आपने जो बातें सीखी उन्हें अभ्यास करके आप जीवन में आगे की ओर बढ़ेंगे। आपको आश्चर्यजनक लाभ होगा। जो लोग इसे नहीं करते या इनके बारे में नहीं जानते, आप उनसे कहीं आगे रहेंगे। अगर आप दृढ़ता से लगातार वो चीजें करते हैं जो सफल व्यक्ति करते हैं, दुनिया में कोई भी चीज आपको नहीं रोक सकती। आप अपने भाग्य के निर्माता खुद बनेंगे। आप अपने कर्म के कारीगर खुद बनेंगे। आप अपने जीवन के चालक खुद हैं। आप क्या कर सकते हैं उसकी कोई सीमा नहीं, केवल उस सीमा के जो आप खुद अपनी सोच पर लगाते हैं।
याद रखें, आप उतने ही अच्छे और सक्षम हैं जितने कि वो सफल लोग जिनसे आप मिले हैं। आप एक बहुत ही अच्छे इंसान हैं। आप जितना सोच सकते हैं उससे कहीं ज्यादा काबिलियत आप में है। आपकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है बड़े सपने देखना। जो आप चाहते हैं बिल्कुल वही तय करें, उसकी योजना बनाएं। इस पुस्तक में जो रहस्य सिखाए गए हैं उनका अभ्यास करें। अपने लक्ष्य और अपनी सपने की दिशा में रोज काम करें। प्रण ले कि आप हार नहीं मानेंगे। जब आप ये काम करें, खुद को भगवान की तरफ रखें। आपको कोई नहीं रोक पाएगा। आपकी सफलता कोई नहीं टाल सकता।